एक बार की बात है, एक छोटे से गाव में रहती थी एक खूपसूरत सी लड़की जिसका नाम रीतिका था. रीतिका के बाल बहुत लंबे और घने थे और उसकी चोटी में एक जादूई शक्ती थी. रितिका की चोटी किसी भी चीज को बांध सकती थी और किसी भी ताकत को तोड़ सकती थी एक दिन गाव के पास के जंगल में एक बड़ा सा साम रहता था साम बहुत भूख से परेशान था और वहां हर रात गाव में आकर लोगों को परेशान करता था गाव वाले बहुत डर गए थे और उन्हें नहीं पता था कि साम को कैसे रोका जाए रीतिका ने फैसला किया कि वह साम को रोकेगी वह जंगल में गई और साम का सामना किया साम बहुत गुसे में था और उसने रीतिका पर हमला करने की कोशिश की लेकिन रीतिका ने अपनी जादूई चोटी से साम को बांध दिया साम बहुत हैरान था और वह समझ नहीं पा रहा था कि रीतिका ने उसे कैसे बांध दिया रीतिका ने साम से कहा तुम्हें भूख लगी है ना मैं तुम्हें खाने दूँगी लेकिन तुम गाव वालों को परेशान नहीं करोगे सांप बहुत खुश हुआ और उसने रीतिका की बात मान ली रीतिका ने सांप को हर दिन खाने के लिए दूद और अंडे देती थी साब भी अब गाव वालों को परेशान नहीं करता था और वहां रीतिका का दोस्त बन गया गाव वाले रीतिका को एक बहादुर और दयालू लड़की मानते थे उन्होंने रीतिका को धन्यवाद दिया कि उसने उनकी सुरक्षा की रीतिका जानती थी कि उसकी जादूई चोटी ने उसे एक बहादूर लड़की बना दिया है और वह हमेशा लोगों की मदद करेगी